अब इस वीडियो में आज हम लोग Delhi स्टेट के बारे में जानेंगे, क्योंकि Delhi स्टेट एक बड़ा ही डिमांडिंग स्टेट होता है और मुझे लगता है सारे स्टूडेंट को दिली इच्छा होती है कि Delhi में जाके MBBS करें, क्योंकि वहाँ पीजी की तैयारी, वहाँ पे बाकी प्रिपरेशन you know थोड़ा सा बच्चों को एक्सपोजर बहुत अच्छा मिलता है। कॉलेज भी बड़े ए वन स्टैंडर्ड के हैं, जो पीयर ग्रुप होता है स्टूडेंट का वो बहुत ही टॉप ब्रेन इंडिया के होते हैं। तो हर बच्चे का एक ड्रीम होता है कि वो Delhi में जाके पढ़े, क्योंकि वहाँ पे पीजी की तैयारी हम सबको लगता है, बच्चों को भी लगता है और सही भी है, ज़्यादा अच्छे तरीके से होती है। तो Delhi के बारे में आज हम जानेंगे कि ऑल इंडिया से First Round से लेके आखिरी MopUP Round तक कहाँ शुरू और कहाँ क्लोज हो जाता है। तो चलिए जानते हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूं Delhi, कि Delhi में किस रेंज तक, कि Delhi में आपको किस रेंज तक सीट मिल सकती है। तो सबसे पहले आपको पता ही है कि ऑल इंडिया कोटा से और ओपन कोटा, ओपन कोटा मतलब कोई भी स्टेट का बच्चा जा सकता है, जैसे एम्स हो गया, इस तरह से बीएचयू हो गया, और एक होता ऑल इंडिया कोटा जो पंद्रह परसेंट के लिए होता है। तो एम्स मैं बता चुका हूं कई बार पचपन नंबर रैंक पे बंद हो गया था। मौलाना आजाद की बात कर लेते हैं। मौलाना आजाद, वर्धमान महावीर MedicalCollege, ये सब बड़े डिमांडिंग हैं और ये एक सौ नौ, एक सौ बीस इन सब पे ये क्लोज हो जा रहे हैं। अगर देखा जाए ऑल इंडिया कोटा से, मैं ऑल इंडिया कोटा ले लेता हूं और बाकी सारे कोटा हटा देता हूं। मेरे पास है, मैं आपको ये शेयर नहीं कर रहा हूं पूरी तरह से। ऑल इंडिया कोटा से आपको मौलाना आजाद मिल जाएगा, सिर्फ सतहत्तर रैंक तक दिख रहा है जनरल कैटेगरी में। मैं जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस पहले बताऊंगा, फिर उसके बाद एससी एसटी बताऊंगा। मौलाना आजाद आपको मिल रहा है इक्यानवे तक दिख रहा है मुझे, फिर वीएमएमसी दिख रहा है जनरल में, उसके बाद अटल बिहारी वाजपेयी जो आरएमएल है वो दिख रहा है, मैं एक सौ बयालीस तक सेफ दिख, दिख रहा है। फिर उसके बाद मैं टोटल नीचे आ जाता हूं, लेडी हार्डिंग दिख रहा है दो सौ उनतीस ऑल इंडिया रैंकिंग तक, ये First Round की मैं बता रहा हूं। फिर आ गया ओबीसी कैटेगरी जिसमें मौलाना आजाद दो सौ तिरेपन से लेके दिख रहा है मुझे तीन सौ बारह तक। उसके बाद लेडी हार्डिंग आ गया, फिर फिर वीएमएमसी आ गया, और फिर doctor BSA MedicalCollege Baba Saheb Bhimrao Ambedkar Rohini sector three six में जो आता है 363 पे। और जनरल और ओबीसी सब मिला के Delhi में मामला क्लोज होने लगा है। 817 पे ओपन कैटेगरी, 909 पे open category, NDMC MedicalCollege दिख रहा है मुझे। ये सब ऑल इंडिया कोटा, यानी आप यूपी से हो या आप हरियाणा से हो, कहीं से भी। जनरल First Round में क्लोज हो गया 909 रैंकिंग पे Delhi, 909 रैंकिंग पे Delhi जनरल में क्लोज हो गया। और सबसे आखिरी सीट अलॉट हुआ एनडीएमसी। फिर ओबीसी आ गया, ओबीसी क्लोज हो रहा है करीब करीब 1100 रैंकिंग तक, 1500 रैंकिंग तक भी मिल गया, 1740 भी मिल गया है। और एनडीएमसी 1947, यानी लगभग 2000 रैंकिंग पे Delhi ओबीसी का क्लोज हुआ। इसी के आसपास थोड़ा सा कम ईडब्ल्यूएस, ईडब्ल्यूएस क्लोज हुआ 938, थोड़ा सा क्या क्या ज्यादा कम हुआ, तो 909 जनरल कम क्लोज हो गया First Round में, नौ, नाइन थर्टी एट क्लोज हुआ ईडब्ल्यूएस का, और 2000 से थोड़ा सा कम क्लोज हुआ ओबीसी का। अब मैं आ जाता हूं SC ST first round. SC ST Delhi में क्लोज हो रहा है, मौलाना आजाद तो 1500 तक जा रहा है, उसके नीचे भी जा रहा है एसटी में। ओवरऑल मैं आपको बताऊं तो 37,000 रैंक तक एसटी क्लोज हो रहा है, 37 ऑल इंडिया रैंक तक, और 18,318 तक क्लोज हो रहा है आपका एससी कैटेगरी, 18,000 तक, 37 क्लोज हो रहा है एसटी कैटेगरी। अब मैं सीधे आ जाता हूं MopUP Round. क्या First Round के बाद मॉपअप एक स्टैंडर्ड है, क्योंकि मॉपअप को आप लगभग स्टैंडर्ड आखिरी मान लीजिए और First Round को आप मान लीजिए लगभग लगभग इनिशियल बिगनिंग स्टार्टिंग। तो मैं Delhi में सेलेक्ट कर रहा हूं, कोटा में मैं ऑल इंडिया कोटा सेलेक्ट कर रहा हूं और कैटेगरी में मैं सेलेक्ट कर रहा हूं एस सी एस टी। तो इसमें एससी में बचा ही नहीं, यानी 18,000 First Round में गया था लगभग, तो 20 25 30 तक चला जाएगा। लेकिन एसटी में 88,000 तक वीएमएमसी सीट अलॉट हुआ आखिरी राउंड में, and that is really good and great news.